नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब वीडियो क्लास में, जिसमें आज हम लोग बिहार बोर्ड वर्ग अष्टम से संस्कृत विषय के अमृता पुस्तक से तेरहवें पाठ रविषष्ठी व्रत उत्सव का अध्ययन करेंगे। इससे पहले के सभी बारह पाठों को मैं इसी तरह video के माध्यम से आपको पढ़ा चुका हूं, जो आपको मेरे channel के बिहार बोर्ड वर्ग अष्टम संस्कृत वाले playlist में मिल जाएगा, उन्हें भी एक बार अवश्य देखें। इसके अलावा आपको मेरे channel पर बिहार बोर्ड से ही क्लास सेवेंथ, एट, नाइन्थ और टेंथ के इंग्लिश, संस्कृत, मैथ, जीके इत्यादि के और भी बहुत सारे video मिल जाएंगे। आवश्यकता अनुसार उन्हें भी एक बार अवश्य देखें। अब ज्यादा समय नहीं लेते हुए इस त्रयोदश पाठ रविषष्ठी व्रत उत्सव यानी छठ पर्व के नाम से मनाया जाने वाला बिहार राज्य के सबसे प्रमुख लोक आस्था का व्रत छठ के बारे में पढ़ना प्रारंभ करते हैं। छठ व्रत से ही संबंधित कुछ बातें यहाँ हिंदी में लिखकर बताया गया है। लिखा है, मूलतः दक्षिण बिहार में मनाया जाने वाला रविषष्ठी व्रतोत्सव छठ पर्व के नाम से अधिक प्रसिद्ध है। आजकल इसे उन सभी स्थानों में मनाते हैं जहां बिहार के लोग बस गए हैं। यह मुख्य रूप से कार्तिक में तथा गौण रूप से चैत्र के शुक्ल पक्ष की षष्ठी सप्तमी तिथियों को मनाया जाता है। वैसे इसकी तैयारी कई दिनों से पहले से ही होने लगती है। विभिन्न जलाशयों के आसपास व्रत करने वाले स्त्री पुरुष सायंकाल तथा प्रातःकाल जब सूर्य को अर्घ देने जाते हैं तो विशाल मेले का दृश्य होता है। यह उत्सव बिहार की विशेष पहचान है। प्रस्तुत पाठ में इसका परिचय दिया गया है। तो बच्चों, यहाँ इस पिक्चर के माध्यम से आप लोग देख ही रहे हैं कि छठ व्रत के कुछ दृश्य दिखाए गए हैं और हम सभी बिहार के लोग छठ व्रत की महिमा से पूर्ण रूपेण परिचित भी हैं। चलिए पाठ को पढ़ना प्रारंभ करते हैं, जिसके तहत यहाँ इस पहले पैराग्राफ में लिखा है, प्राकृतिक पदार्थेषु सूर्य सर्वाधिकः तेजस्वी आरोग्य प्रदश्च मन्यते। यानी प्राकृतिक पदार्थों में सूर्य सबसे अधिक तेजस्वी और आरोग्यप्रद माना जाता है। अनेन सर्वे जीवाः प्राणिनः वनस्पत्यः प्राणान लभ्यन्ते। यानी इससे सभी जीव, प्राणी और वनस्पति जैसे पेड़ पौधे प्राण को पाते हैं। अस्य उपयोगितां विचार्यं देव रूपेण इम पूज्यन्ति जना। यानी इसकी उपयोगिता को विचार कर देव रूप में लोग इसको पूजते हैं। प्राचीन कालात् सूर्यः भगवान इति पूज्यते। प्राचीन काल से सूर्य भगवान के रूप में पूजे जाते हैं। सूर्यस्य पूजने कश्चित् पुरोहितः मध्यस्थः न अपेक्षितः भवति इति अस्य विशिष्टता वर्तते। यानी सूर्य के पूजन में कोई पुरोहित मध्यस्थ नहीं होता है, यही इस व्रत की विशेषता है। अब आगे यहाँ इस दूसरे पैराग्राफ पर ध्यान दीजिएगा कि इस व्रत को कब कब मनाया जाता है, इसके बारे में यहाँ बताया गया है। लिखा है, कार्तिको मासः वर्षा शीतयो मध्ये अवस्थितः। यानी यह व्रत कार्तिक मास वर्षा और शीत ऋतु के बीच में होता है। एवमेव चैत्रो मासः शीत ग्रीष्मयो संधि काल।
उसी प्रकार चैत्र मास शीत और ग्रीष्म ऋतु के संधि काल में भी यह व्रत मनाया जाता है। संधि स्थितयो अन्यो मासयो अनेके रोगा ज्वर का सादाय प्रभवंती, यानी संधि काल में स्थित ये दोनों मासों में अनेक रोग, बुखार, खांसी आदि उत्पन्न होते हैं। तत्र रोगानां विनाशाय उपवासः आवश्यक, वहाँ रोग के विनाश के लिए उपवास आवश्यक है। उपवासः रविषष्ठी व्रते अनिवार्यतया जायते, यानी उपवास छठ व्रत में अनिवार्य रूप से होता है। अतः अस्य व्रतस्य वैज्ञानिकं महत्वं वर्तते, अतः इस व्रत का वैज्ञानिक महत्व भी है। अपि च चैत्र मासे रवि तप्तानि अन्नानि पच्यन्ते गोधूमादीनि, यानी चैत्र मास में सूर्य के प्रकाश से गेहूं आदि अन्न पकते हैं। तेषां प्रयोगं अस्य व्रतस्य नैवेद्य भवति, उसका प्रयोग इस व्रत में नैवेद्य यानी प्रसाद के रूप में होता है। अतः चैत्रकालिक व्रतोत्सव ग्रामेषु प्रसिद्ध, इसलिए चैत्रकालिक व्रत उत्सव प्रायः गांवों में आयोजित होते हैं, यानी चैती छठ के रूप में उसका आयोजन होता है। कार्तिक कालिक व्रत उत्सव वस्तु नगरेषु बहुधा आयोजित, कार्तिक मास का व्रत उत्सव अत्यधिक शहरों में भी आयोजित होते हैं। सर्वथापि जलाशयः अस्मिन् व्रत उत्सवो आवश्यकः ताड़ागो वा नदी वा, इस व्रत में सभी जगह हर हाल में तालाबों या नदी रूपी जलाशयों का होना आवश्यक है, क्योंकि जल में खड़ा होकर ही व्रती लोग सूर्य को अर्घ देते हैं। सागर तटेषु स्थिता जना सागरे अपि स्नात्वा अर्घदानं कुर्वन्ति, सागर तट पर स्थित लोग सागर में ही स्नान कर अर्घदान करते हैं। जैसा कि आप यहाँ हर जगह पिक्चर में देख पा रहे हैं कि व्रती माताएं जलाशय में ही खड़ा होकर अर्घदान कर रही हैं। अब आगे यहाँ इस तीसरे पैराग्राफ में छठ व्रत की तिथियों, व्रत करने के नियमों इत्यादि को विस्तार पूर्वक बताया गया है। इसे पढ़कर अनुवाद करते हुए समझते हैं, जिसमें लिखा है, यस्मिन मासे रविषष्ठी व्रतोत्सव आयोजित भवति परिवारे तस्य प्रथम दिवसादेव परिवारे अभक्ष्य पदार्था वर्जिता भवन्ति, यानी जिस माह में और जिस परिवार में छठ पर्व आयोजित होता है उस परिवार में माह के प्रथम दिवस से ही नहीं खाने योग्य पदार्थ यानी नॉन वेज को खाना वर्जित हो जाता है। शुक्ल पक्षस्य चतुर्थी दिवसः संयत नाम क्रियाकलाप, यानी शुक्ल पक्ष के चौथे दिन संयत यानी नहाय खाए नामक क्रियाकलाप प्रारंभ हो जाता है। तदा स्नात्वा पवित्रं सिद्धानम ओदनादिकम पच्यन्ति इष्टजनापि भोजयन्ति व्रतिना। उस दिन स्नान कर पवित्र सिद्ध अन्न भात आदि पकाए जाते हैं, प्रियजन को भी व्रती भोजन कराते हैं। उस दिन को नहाए खाए के नाम से भी हम लोग जानते हैं। वस्तुतः तस्मादेव दिवसात् संयम प्रारभ्यते, वस्तुतः उसी दिन से ही संयम यानी नियम प्रारंभ होता है। पंचम दिवसे एक बार में व्रतिना पायस रोटिकयो सूर्यादंतरं भोजनं कुर्वन्ति, यानी पांचवें दिन यानी पंचमी तिथि को व्रती लोग सूर्यास्त के बाद खीर और रोटी तथा आदि मूली फल मिठाई इत्यादि नैवेद्य चढ़ाने के बाद एक ही बार उसी प्रसाद में से भोजन भी करते हैं। इष्ट जननापि भोजयन्ति तथा इष्ट जनों यानी मित्र वर्गों को भी प्रसाद रूपी भोजन कराया जाता है। तथा षष्ठम दिवसे संपूर्ण दिवसम अनाहारः व्रतिनः सायंकाले सूर्पेषु फलानि धारित्वा दीपकं च प्रज्वल्य सूर्याय अर्घदानं कुर्वन्ति। तथा इसके बाद छठे दिन यानी षष्ठी तिथि को संपूर्ण दिन व्रती लोग निराहार रहकर सायंकाल में सूपों में फल रखकर और दीपक जलाकर सूर्य के लिए अर्घदान करते हैं, गीत वगैरह गाया करते हैं, कोसी भी भरते हैं इत्यादि क्रियाकलाप जिसके बारे में हम सभी हर वर्ष देखते ही हैं। रात्रौ भूमौ शयित्वा व्रतिनः, तथा रात्रि में भूमि पर व्रती लोग सोते हैं। पुनः प्रातः काले सप्तम दिवसे उद्यमानाये सूर्याय स्नान पूर्वकम अर्घदानं पूर्ववत कुर्वन्ति। पुनः सुबह के समय में सप्तमी तिथि को उद्यमान यानी उगते हुए सूर्य को जलाशय आदि में स्नान करके पूर्व के दिन की तरह ही यानी शाम के घाट के तरह ही अर्घदान लोग करते हैं। तदंतर पारणं क्रियन्ते, उसके बाद पारण किया जाता है। व्रतिना स्वयं प्रसाद ग्रहणं कुर्वन्ति अपरेभ्यश्च प्रयच्छन्ति। व्रती लोग स्वयं प्रसाद ग्रहण करते हैं और दूसरों को भी प्रसाद देते हैं। इस प्रकार से आगे यहाँ इस चौथे और अंतिम पैराग्राफ पर ध्यान दीजिएगा, जहां लिखा है इथं रविषष्ठी व्रत उत्सव सूर्योपासनाया महत्वपूर्ण अवसर। इस प्रकार से छठ पर्व सूर्य उपासना का महत्वपूर्ण अवसर है। वस्तुतः अत्र षष्ठी देव पूजनं संतान लाभाय सूर्य पूजनम आरोग्य इति द्वे पूजनयो मिश्रण रूप व्रत उत्सव।
वस्तुतः इसमें षष्ठी देव का पूजन संतान लाभ के लिए तथा सूर्य का पूजन आरोग्य के लिए होता है। इन्हीं दोनों का पूजन मिश्रण रूप में यह व्रत है। क्रमशः अस्य प्रसार वर्धमान दृश्यते। इस प्रकार से क्रमशः इसका प्रसार बढ़ता हुआ दिखाई पड़ रहा है। आगे पूरे देश में जहां जहां बिहारी लोग बसे हुए हैं, बिहारवासी बसे हुए हैं, वहां यह व्रत रविषष्ठी व्रतोत्सव, कार्तिक मास का व्रत अवश्य रूप से सभी लोग करते हैं। तो बच्चों, इस प्रकार से हम लोगों ने इस तेरहवें पाठ रविषष्ठी व्रतोत्सव को संपूर्ण रूप से हिंदी अनुवाद करते हुए पढ़ा तथा इस व्रत के महत्वों को सतिथि नियमों सहित विस्तार पूर्वक समझा। तो चलिए हम लोग इस पाठ के अभ्यास प्रश्नों की तरफ चलते हैं, जिसमें सबसे पहले आप इस पाठ के पृष्ठ संख्या एक सौ चौंसठ से लेकर एक सौ उनहत्तर तक में शब्दार्थ, संधि विच्छेद, प्रकृति प्रत्यय विभाग इत्यादि दिया हुआ है, जिसे स्वयं लिखकर याद कर लीजिएगा। ये आपके लिए होमवर्क रहा। तो बच्चों, अगर आपको मेरे द्वारा प्रस्तुत इस पाठ की हिंदी अनुवाद प्रस्तुति अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरे इस channel को सब्सक्राइब करें, video को लाइक कर अपने दोस्तों में शेयर करें और हाँ, नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर अवश्य सेलेक्ट कर लीजिएगा, क्योंकि इसके तुरंत बाद ही मैं इस पाठ के सभी पंद्रहों क्वेश्चन आंसर का solution भी डालूंगा। अगर नोटिफिकेशन बेल आपका ऑन रहा तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। तो मिलते हैं क्वेश्चन आंसर के video के में, तब तक के लिए नमस्कार।